तो मैं आज बनाने वाली हो सैंडवीच यह बहुत ही टेस्टी होती है अपने बच्चों के लंच में इसको बना कर दे सकते हैं सबस्वेले में यहां पर रखूंगे गढ़ाय इसमें थोड़ा से टेल डालोंगी और इसमें बारी कटा हुआ यालोंगी अब इसमें डालोंगी बारी कटा हुआ हरा मिर्च जाओ इसको भी अच्छे से मिला लेंगे अब मैं इसमें डालूंगी अधरक लेसुन का पेस्ट इसको भी अच्छे से टाल कर फ्राई कर लेंगे अब यहां पर मैंने चरपाँच आलू को बाल लिया था और इसको इसी में डाल कर मिला लेंगे इसको अच्छे से मिलाने के बाद मैं इसमें डालूंगी काली मुरीच का पाउडर और हल्दी पाउडर और गरम मसाला पाउडर और इसमें आम चूर पाउडर या आप चाट मसाला डाल सकते हैं तो मैं आप चाट मसाला डाल रही हूं और इसके बाद मैं डालूंगी इसमें कि इसके बद मनेड़ां पूलाओं नमक और हरी दणिया मैं इसको डूलकर अच्छे से मिला लेंगे हुँआ इसमे अलुको हमें अच्छे से मैज कर लेना है इसमें आलो खड़ी नहीं रहने चाहिए इसको अच्ते से मेर आज करके मिला लेना है हुआ dzi अब हमारे अलूब बन चुके हैं अब इसको हम बहार निकाल लेंगे और इसको बनने के लिए मैंने तीं-चार बाइट लिया है अब चाहे तो कोईसे भी ब्रेट लें सकते हैं तो यहां पर मैं हरी चटनी लें और सॉस लें हूं तो हम इसी तर हरी चटनी को एक ब्रेट पर लगाएंगे और एक ब्रेट पर टेमेटो सॉस को लगाएंगे इसके बाद इस आलू के मिस्टरन को हम इस पर पर भरेंगे इसी तरह से हमें आलू पर पूरे ब्रेट पर लगा लेना है इसके बाद हमें दोनों ब्रेट को एक में सटाकर रख लेंगे इसी तरह प्रड़ों में इसी तरह आलू लगा कर चेटनी सॉस लगा कर रख लेंगे अब यहां पर एक तवा लिया हुआ है और इसको अच्छी तरह से गर्म हो जाने पर इसमें मैं डालूंगी बटर बटर को पुरे तवे पर फैला देना है अच्छी तरह से और इस पे ब्रेड को रखकर हम सेख लेंगे सेंवीच को और हम इसको अच्छी तरह से लोनों तरफ प्लट प्लट कर ब्राउन होने तक सेख लेना है अब हमारा सेंवीच बन चुका है इसको हम बीच में से कट करेंगे इसको दीरे-दीरे करके काटना हने तो हमारा ब्रेड टूट जाएगा तो इसी तरह से आपको कट कर लेना ब्रेड को आप अगर इस तरह से सेंवीच बनाएंगे तो यह बहुत ही टेस्टी लगेगा आप अपने बच्चों के टिफिन में सेंवीच बना कर इस तरह से दे सकते हैं अगर यह मेरी वीडियो अपलोग को अच्छी लगिए तो लाइक कर दिजिएगा सेयर कर दिजिएगा सस्क्राइब कर दिजिएगा बेल आइकन को फ्रेज करना ना भूलिएगा मिलती हो नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए